चुनाव आयोग के दो नए चुनाव आयुक्तों के लिए नाम फाइनल हो गए हैं और प्रधानमंत्री की अध्यक्षता में गुरुवार को हुई सिलेक्शन कमेटी की बैठक में केरल के Gyanesh Kumar और पंजाब के Balvinder Sandhu के नाम फाइनल हो गए हैं और नए चुनाव आयुक्तों ने अपना पदभार भी संभाल लिया है। इस बैठक में विपक्ष के नेता अधीर रंजन भी शामिल हुए थे। इस बीच सूत्रों ने कहा कि चुनाव आयोग के आज शुक्रवार को लोकसभा चुनाव के लिए तारीखों का ऐलान करने की उम्मीद भी है और चुनाव के ऐलान के साथ ही देश भर में चुनावी आदर्श आचार संहिता लागू हो जाएगी। सूत्रों के मुताबिक जम्मू कश्मीर में लोकसभा और विधानसभा चुनाव एक साथ कराए जा सकते हैं। मुख्य निर्वाचन आयुक्त राजीव कुमार ने बुधवार को जम्मू कश्मीर का दौरा किया। इस दौरान उन्होंने कई राजनीतिक दलों के प्रतिनिधियों से मुलाकात की और सभी दलों ने जम्मू कश्मीर में लोकसभा के साथ साथ विधानसभा चुनाव कराने की भी मांग की। लोकसभा चुनाव के साथ ही निर्वाचन आयोग जम्मू कश्मीर, आंध्र प्रदेश, ओडिशा, अरुणाचल प्रदेश जैसे राज्यों में भी विधानसभा चुनाव का ऐलान करेगा। हालांकि जम्मू कश्मीर पर क्या फैसला होगा, कयास लगाए जा रहे हैं कि आगामी लोकसभा चुनाव भी 2019 की तरह ही 7 चरणों में हो सकते हैं। 2019 के लोकसभा चुनाव जो कि 7 चरणों में संपन्न हुए थे, पहले चरण का मतदान 11 अप्रैल और आखिरी दौर का मतदान 19 मई को हुआ था। तो 2019 में 11 अप्रैल, 18 अप्रैल, 23 अप्रैल, 29 अप्रैल, 6 मई, 12 मई और 19 मई को वोटिंग की गई थी। चुनाव के परिणाम 23 मई को घोषित किए गए थे। पिछली बार भी लोकसभा चुनाव के साथ साथ आंध्र प्रदेश, अरुणाचल, ओडिशा और सिक्किम राज्यों के विधानसभा के चुनाव हुए थे। पिछले चुनाव में जब बीजेपी ने 303 सीटों पर जीत हासिल की थी और बीजेपी के नेतृत्व वाले गठबंधन को कुल 353 सीटें मिली थी। बीजेपी ने उस चुनाव में 37.36% वोट हासिल किए, जबकि एनडीए को 45% वोट मिले थे। वहीं कांग्रेस पार्टी ने 52 सीटें जीती थी और कांग्रेस के नेतृत्व वाले गठबंधन ने 92 सीटें जीती। अन्य दलों के खाते में 97 सीटें गई थी। तो माना जा रहा है कि आज लोकसभा चुनाव को लेकर चुनाव आयोग की तरफ से तारीखों की घोषणा की जा सकती है।